आज के समय आप अगर solar system में देखोगे तो आपको मिलेंगे चार प्लैनेट्स जिनकी rings हैं। जी हाँ, हालांकि मेनली तो जो बड़ी rings आपको मिलेगी वो तो है सैटर्न और जुपिटर में, मगर यूरेनस और नेपच्यून में भी आपको कुछ थोड़ी बहुत rings मिलेंगी। ये मैं आपको दिखाता हूँ एनिमेशन में। नाउ यहाँ पर आप देख पाएंगे ये है solar system. अब solar system को आप अगर देखें from earth point of view तो अभी के लिए धरती के आसपास आपको कोई भी rings नहीं मिलेंगी। Rings जैसे परहैप्स आपको जैसे मिलेगी अराउंड जुपिटर। जुपिटर अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो जुपिटर के आसपास आपको बहुत सारी rings मिलेंगी और ये rings ज़्यादातर बनी है नेचुरल डिब्री से। जुपिटर के आसपास बहुत सारी नेचुरल सैटेलाइट्स हैं, आप कह सकते हैं जुपिटर के खुद के मून्स हैं और कई मून्स आपस में टकरा चुके हैं। उनका जो नेचुरल मलबा है उससे जुपिटर के आसपास आपको कुछ rings मिलेंगी। उसके अलावा ऑफकोर्स सैटर्न की rings तो है ही, सैटर्न की rings दूर से इनको दिखती है और उस वजह से सैटर्न दूर से आप अगर देखो तो एक बहुत ही मजेस्टिक प्लेनेट लगता है। मगर जो ये rings हैं अगेन ये ज़्यादातर बनी होती है नेचुरल डिब्री से। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर लिटरल एक रिंग है, बस छोटे छोटे आप कह लीजिए स्पेस मीटियोर्स हैं, रॉक्स हैं जो लगातार ऑर्बिट कर रहे हैं सैटर्न को। उससे दूर से हमको लगता है कि सैटर्न के पास rings हैं। नाउ ऐसी ही rings बहुत ही जल्द पॉसिबल है कि earth को भी मिल जाएंगी। मगर धरती की rings जब बनेंगी तब ऐसा नहीं है कि नज़ारा कुछ हद तक ऐसा होगा। एक्चुअली धरती की जब rings बनेंगी तो it will be very ugly, क्योंकि यहाँ पर होने क्या वाला है कि बहुत सारा जो स्पेस डिब्री जो ह्यूमंस ने खुद क्रिएट किया है वो पहले धरती को ढक देगा, उसके बाद जो बचा हुआ मलबा है उससे बन जाएंगी धरती के आसपास rings. कुछ हद तक ऐसे यहाँ पे आप देख पाएंगे, इस पर एनिमेशन है। नाउ ये रिसेंटली का है यूएसए के रिसर्चर्स ने और दुनिया भर में इस पे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं। आप सर्च करेंगे आज के समय earth rings, आपको इस पर पचासी आर्टिकल्स मिलेंगे कि earth बहुत ही जल्द खुद की rings डेवलप कर लेगा जिस तरीके से सैटर्न की है। और ये rings बनी होंगी अंतरिक्ष के मलबे से, अंतरिक्ष के कचरे से, जिसको आप कह सकते हैं स्पेस जंक। Now discuss करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ के अगर ऐसा होता है तो डिसएडवांटेजेस इसके क्या-क्या होंगे, इन द फ्यूचर स्पेस को एक्सप्लोर करने में क्या-क्या प्रॉब्लम आएगी। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि किस कंट्री ने रिसेंटली अंतरिक्ष के मलबे को क्लियर करने के लिए एक रोबोट प्रोटोटाइप लॉन्च किया है जिसका नाम है नियो जीरो वन। ये है यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन, जापान, रशिया, चाइना या फिर यूएसए। किस कंट्री ने लॉन्च किया था रिसेंटली नियो जीरो वन को? कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ ये बात यहाँ पर मैं क्लियर कर दूं कि अंतरिक्ष में जो मलबा है उसको हम इंग्लिश में कहते हैं स्पेस डिब्री। जी हाँ, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है ये डिब्रेस नहीं होगी, इवन दो स्पेलिंग में हम यहाँ पे एस लगाते हैं, इसको हम प्रोनाउंस करेंगे एज डिब्री।
Now space debris की प्रॉब्लम एक बहुत ही जेन्युइन प्रॉब्लम है और इसकी वजह से पॉसिबल है कि इन द फ्यूचर हम लोग ना सैटेलाइट लॉन्च कर पाए और ऑल टुगेदर एक्सप्लोर ही ना कर पाए। बात तो आज के समय ये चल रही है कि लोग मार्स पे जाएंगे, मार्स पे कॉलोनी बसेगी, मार्स पर इलोन मस्क लेके जाएंगे हम सब लोगों को, मगर पॉसिबल है कि अगर स्पेस डिब्री इसी तरीके से बढ़ता गया तो ह्यूमन बीइंग शायद खुद ही को यहाँ पर फंसा ले धरती पर। और ये कहीं से भी एक एग्जैजरेशन नहीं है। रिसेंटली यूरोपियन स्पेस ऑर्बिटर ने ये ट्वीट करी। अब जिस तरीके से आपको पता होगा इसरो लॉन्च करने वाला है बहुत ही जल्द Aditya L one mission, NASA launch कर चुका है पार्कर सोलर प्रोब सन को स्टडी करने के लिए। यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने भी यहाँ पर यह सोचा कि ठीक है, सन को स्टडी करने के लिए हम एक यहाँ पर मिशन लॉन्च करेंगे। अब इनको भी सबसे बड़ा रिस्क यहाँ पर यह दिख रहा है कि 27 नवंबर को बहुत सारा मलबा जो आज के समय स्पेस में ऑर्बिट कर रहा है उसके पास से इनके ऑर्बिटर को गुजरना है और इनको डर ये लग रहा है कि अगर इस मलबे ने इनके स्पेसक्राफ्ट को हिट कर दिया तो इनके मिलियंस ऑफ डॉलर्स यहाँ पे हो जाएंगे बर्बाद, पूरा मिशन यहाँ पे फेल हो जाएगा। तो बहुत ही रिस्की फ्लाईबाय इनका होने वाला है और अभी तो हम सिर्फ 2021 में हैं। देखो अंतरिक्ष में मलबा बनता कैसे है, स्पेस डिब्री बनता कैसे है? ये प्राइमरली बनता है जब ह्यूमन बींग्स लगातार अंतरिक्ष में सैटेलाइट, उसके अलावा वेरियस और रिसर्च करने के लिए ऑब्जर्वेटरीज, ये सब लॉन्च करते हैं। अब एक सैटेलाइट आपने अंतरिक्ष में लॉन्च कर दी, उसकी लाइफ कितनी होगी? ऑन एवरेज 6 साल, 10 साल। उसके बाद उसका कुछ काम बचा नहीं होता, वो लिटरली अंतरिक्ष में तैरती रहती है। It become space junk. Now पिछले 20 साल में आप अगर देखो तो क्या हुआ है कि सैटेलाइट्स को लॉन्च करना काफी आसान बन गया है, जिसके फायदे भी हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेट अब आराम से आपको थ्रू सैटेलाइट मिल सकता है धरती के बहुत ज़्यादा रिमोट एरियाज में भी। उसके अलावा टेलीविजन आप ब्रॉडकास्ट कर सकते हो बहुत से इलाकों में, कम्युनिकेशन आसान हो चुका है। इससे धरती में तरक्की हुई है, मगर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम ये सामने आ गई है कि ऑल टुगेदर धरती के आसपास स्पेस जंक इकट्ठा हो चुका है और ये स्पेस जंक लगातार बढ़ता भी जा रहा है। क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है, मान लो कि 3-4 कंट्रीज हैं, इन्होंने 8-10 सैटेलाइट्स लॉन्च करी थी, 10-20 साल हो गए, अब ये सैटेलाइट्स पुरानी हो चुकी है, इनका कुछ काम है नहीं। अब क्या होता है कि काफ़ी बार ये सैटेलाइट्स या तो आपस में टकरा जाती है या फिर अंतरिक्ष में कोई मीटियोर इन सैटेलाइट्स को हिट कर देता है और उससे क्या होगा कि एक सैटेलाइट जिसका वजन मान लीजिए आप 200 केजी, 300 केजी के आसपास का था, एक सिंगल यूनिट था, अब वहां पे टक्कर हो गई है, अब बहुत से वहां पर पीसेस क्रिएट हो गए हैं 1 केजी के, 2 केजी के, और अब 200-300 जो ये पीसेस हैं पूरे अंतरिक्ष में घूम रहे हैं at a speed of more than 15,000 miles per hour. ये रिसेंटली कहा था नासा ने, ये अज्यूम मत कर लेना कि अंतरिक्ष में जो ये मलबा है ये बस आराम आराम से फ्लोट कर रहा है, it is moving at a very high speed. अंतरिक्ष में अगर आप मान लीजिए एक एस्ट्रोनॉट है, उसको ये स्पेस डिब्री हिट करता है ना, तो उसको ऐसी फीलिंग आएगी कि उसको किसी ने गोली मारी है। और जो ये थ्योरी है कि स्पेस डिब्री से ही और डिब्री क्रिएट होता है, इसको हम कहते हैं द केसलर सिंड्रोम।
इशू यहाँ पर यह है कि स्पेस डिब्री लगातार यहाँ पर फैलता जा रहा है और एक तरफ बाकी प्लैनेट्स को आप अगर देखो, जुपिटर, सैटर्न, वहाँ पर स्पेस डिब्री क्रिएट हुआ था ऑटोमेटिकली, वहाँ पर नेचुरल तरीके से मीटियोर जो नेचुरल सैटेलाइट्स थी वो आपस में टकराती गई और छोटे छोटे पत्थरों की वहाँ पर rings बन गई। मगर earth के साथ जो हो रहा है वो काफ़ी हद तक हॉरिफिक होगा। इसमें क्या होगा कि पूरी धरती के आसपास तो आपको मलबा मिलेगा ही, उसके अलावा एक एडिशनल रिंग भी यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी, जिससे इन द फ्यूचर हो सकता है कि बहुत सी सैटेलाइट्स वापस धरती की तरफ क्रैश भी कर जाए और स्पेस मिशंस लगातार फेल हो। अब सबसे ज़्यादा फनी बात यहाँ पर यह है कि <laughs> ह्यूमन बींग्स ने एक प्रॉपर लॉ बना रखा है, इंटरनेशनल लॉ, कि अगर मान लो किसी कंट्री की सैटेलाइट आपके घर के ऊपर गिरती है तो उस कंट्री की सरकार को आपको कंपनसेशन पे करना होगा। मान लो फॉर एग्जांपल कल को चाइना की सैटेलाइट है, ये लोग उसको लॉन्च करने की कोशिश कर रहे थे, रास्ते में स्पेस डिब्री आ गया, पूरा मिशन फेल कर गया और जो ये सैटेलाइट है बिना प्रॉपरली लॉन्च हुए वापस धरती की तरफ गिर जाती है। और गिरती भी कहाँ पर है, मान लो जापान में किसी आदमी के घर पे ये गिर जाती है, तो उस केस में इंटरनेशनल लॉ के अंडर, और इंटरनेशनल लॉ भी कौन सा, द 1967 आउटर स्पेस ट्रीटी और 1972 लाइबिलिटी कन्वेंशन के अंडर, वो आदमी क्या करेगा, जापान की सरकार को बोलेगा कि चाइना की गवर्नमेंट के अगेंस्ट केस करो और एक केस लड़ा जाएगा। उसके बाद डिसाइड होगा कि जिस आदमी का घर यहाँ पे डिस्ट्रॉय हुआ है उसको कितना पैसा देगी चाइना की सरकार। तो फिर चाइना की सरकार कुछ दो तीन मिलियन, दस मिलियन, जितना भी अमाउंट डिसाइड होता है ये पे करेगी जापान की सरकार को और फिर उस आदमी को कंपनसेशन मिलेगी। इसका प्रॉपर लॉ है। मगर अंतरिक्ष में आज के समय आप एक सैटेलाइट बस लॉन्च कर दो, कल को सैटेलाइट को आप यूज करो ना करो, इसको लेकर कोई भी लॉ नहीं है। और अब इसी इशू के बारे में बातचीत चल रही है आज के समय कि अंतरिक्ष में सैटेलाइट अगर लॉन्च की जाती है तो क्या उसके पीछे लॉ होने चाहिए कि ये सैटेलाइट जेन्युइनली यूजफुल होनी चाहिए तभी लॉन्च होगी, इस सैटेलाइट की जो लाइफ है होनी चाहिए करीब 15-20 साल के आसपास, ताकि आप ऐसा नहीं है कि हर पाँच साल में लगातार सैटेलाइट लॉन्च करते रहो। तो ये सब बातें आज के समय करी जा रही है। अब यहाँ पर आप ये भी कहेंगे मगर एंटी सैटेलाइट टेस्ट का क्या हुआ? रिसेंटली रशिया की आलोचना हुई थी कि रशिया ने एक एंटी सैटेलाइट टेस्ट किया है, उसकी वजह से ऑल टुगेदर स्पेस डिब्री काफी हद तक बढ़ गया है। तो देखो एंटी सैटेलाइट टेस्ट से बिल्कुल स्पेस डिब्री बढ़ता है, मगर मैं ये नहीं कहूंगा कि वो सबसे बड़ा रीजन है ओवरऑल स्पेस डिब्री का। बिल्कुल वो प्रॉब्लम को और ज़रा ख़राब करता है, मगर मेन इशू यहाँ पर यही है कि जो पुरानी सैटेलाइट हम लॉन्च करते रहते हैं अंतरिक्ष में, वही बन जाता है स्पेस जंक। तो नीड देखिए आज के समय ये है कि कहीं ना कहीं हमको लॉज बनाने होंगे और सैटेलाइट को अगर लॉन्च करना भी है कंपनीज को तो उसके लिए सर्टन अकाउंटेबिलिटी तय करनी होगी। नहीं तो अभी के लिए आप अगर देखो नैनो सैटेलाइट, बड़ी सैटेलाइट, हर टाइप की सैटेलाइट्स लॉन्च हो रही है अंतरिक्ष में without any care for the future. तो यहाँ पे मैं पूछना चाहूंगा आपसे एक क्वेश्चन कि क्या आप लोग मानते हैं, और इसके बारे में लिखिएगा कमेंट सेक्शन में कि क्या आप मानते हैं कि सैटेलाइट को भेजने का जो प्रोसेस है, क्या इसमें कुछ अकाउंटेबिलिटी लानी चाहिए, या फिर आप मानते हैं कि नहीं, इससे जो बहुत सारे जो गरीब देश है, अफ्रीकी देश है, एशियाई देश है, इनको प्रॉब्लम आएगी, इनको अभी डेवलप करना है, इनको सैटेलाइट्स लॉन्च करनी है, ये फेयर थोड़ी ना है कि यूएस सैटेलाइट्स लॉन्च कर चुका है, कनाडा लॉन्च कर चुका है, इंडिया लॉन्च कर चुका है, बाकी कंट्रीज को प्रॉब्लम आएगी तो उनके लिए अनफेयर होगा। तो लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि रिसेंटली अंतरिक्ष के मलबे को क्लियर करने के लिए, साफ करने के लिए किस कंट्री ने एक रोबोट प्रोटोटाइप सैटेलाइट लॉन्च करी है जिसका नाम नियो जीरो वन है। तो सही उत्तर यहाँ पे है option option C is the right answer, China ने। यहाँ पे आप देख पाओगे ये सैटेलाइट लॉन्च करी है। अब अगेन ऐसा नहीं है कि सारा कचरा इससे क्लियर हो जाएगा, बहुत ही माइन्यूट छोटा सा डिफरेंस इससे क्रिएट होगा, मगर इन द फ्यूचर ऐसे बहुत सारे मिशंस वेरियस कंट्रीज को लॉन्च करने होंगे, तब हो सकता है कि हम स्पेस जंक कुछ पाँच छः परसेंट के आसपास कम करें। जी हाँ, इन दी एंड जो सोल्यूशन है इसका वो यही होगा कि ह्यूमन बींग्स को कहीं ना कहीं आपस में एक इंटरनेशनल ट्रीटी बनानी होगी कि कौन सा कंट्री कितनी सैटेलाइट लॉन्च करेगा पर ईयर अपनी आबादी के हिसाब से। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप यूपीएससी एग्जाम के लिए जेन्युइनली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के यूपीएससी कॉम्बो कोर्सेज, जहां पे आपकी मैसिव सेविंग होगी। कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पे क्लिक करके आप यहाँ पे परचेज कर पाएंगे ये कॉम्बो कोर्स, जिसके अंदर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं विद अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज Unacademy डॉट कॉम पे जाकर अलग अलग परचेज करोगे तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास एक्स्ट्रा पे करने होंगे। कॉम्बो में सेविंग होती है, उसके ऊपर भी जो यहाँ पर अमाउंट लिखा है ये पे करने की आवश्यकता नहीं है आपको, यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिलेगा अगर आप यूज़ करते हैं promo code P D ten, the prices will fall even more. So use the code P D ten and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.